हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में कक्षा 9 के ardhvarshik paper यानी गणित के पेपर को देखने वाले हैं जो कि 2022-23 में हुआ है। यह पेपर यूपी बोर्ड का है। यूपी बोर्ड में टोटल 70 नंबर का होता है। पेपर का कोड है PP1D। कितना है? PP1D। अगर आपका ardhvarshik paper होने वाला है या तो अभी तक नहीं हुआ है, अगर आपके पेपर का कोड PP1D आता है तो सेम सेम यही प्रश्न आएंगे। लेकिन अगर इसका कोड चेंज रहता है तो इसी पर आधारित, इसी में से कुछ क्वेश्चन और इसी पर आधारित सभी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इसलिए इसका पूरा हल करके आपको जरूर जाना है। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। तो आप में पहला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं दिया है कि सही विकल्प आपको चुनकर लिखना है। तो दिया है पहला क्वेश्चन कि यक्स घाते 5 यानी 5x घाते 5 प्लस 4x square plus 0x plus 7। घात का मतलब होता है कि बहुपद में जिसकी घात सबसे बड़ी होती है उसी को बहुपद की घात कहते हैं। तो यहाँ पर सबसे बड़ी घात है यक्स घाते 5, तो इसका उत्तर हो जाएगा यक्स घाते 5 यानी 5 हो जाएगा, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन दिया कि यदि x plus 1 बहुपद 2x square plus k का गुणनखंड है तो k का आपको मान ज्ञात करना है। इस तरह से क्वेश्चन दे तो आपको सिंपली क्या करना है, x plus 1 के बराबर 0 मान लेना है। तो x का मान कितना हो जाएगा, -1 हो जाएगा। इस -1 को इसमें पुट कर देना है। इसमें पुट करेंगे तो 2 2 हो जाएगा, -1 का होल स्क्वायर हो जाएगा, प्लस के हो जाएगा और x के स्थान पर -1 हो जाएगा, इसके स्थान पर बराबर 0 रख लेंगे तो 2 2 हो गया, स्क्वायर हो जाएगा, माइनस का प्लस करेंगे तो माइनस हो जाएगा, माइनस के हो जाएगा बराबर 0। के को उस साइड भेजेंगे तो के बराबर कितना हो जाएगा, +2, इसका उत्तर आ जाएगा। यानी के का मान कितना आ जाएगा, +2 आ जाएगा। ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। उसके बाद तीसरा नंबर यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है कि 64 के पावर 1/2 है तो इसका मान ज्ञात कीजिए। 64 के घाते 1/2 है तो 64 का स्क्वायर किसका होगा, 8, तो 8 का स्क्वायर के घाते 1/2 रखेंगे तो 2 2 कैंसिल हो जाएगा, इसका उत्तर कितना आ जाएगा, 8 आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, डी सही हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया है कि पाई क्या है, पाई एक पूर्णांक है, पाई एक परिमेय संख्या है, पाई अनंत है, पाई अपरिमित, इस चारों में से बताना है। तो हम जानते हैं कि पाई एक अपरिमेय संख्या है, पाई क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। उसके बाद पांचवा नंबर क्वेश्चन दिया है कि जो काफी इंपॉर्टेंट है, यक्स घाते -1/2 बराबर 64 है तो इसका आपको मान ज्ञात करना है। यक्स घाते -1/2 का मतलब होता है हम यक्स स्क्वायर 1 बटे रखेंगे बराबर 64 को हम 8 का स्क्वायर कर लेंगे, तो इसका स्क्वायर हम होल स्क्वायर कर सकते हैं और 2 2 कटा देंगे तो 1 घाते यक्स बराबर 8 आ जाएगा। तो हम इसका उल्टा कर देते हैं तो यक्स बराबर हो जाएगा 1/8, यानी यक्स का मान हमें कितना मिल गया, यहाँ पर हम साइड में लिख लेते हैं, यक्स का मान आ गया 1/8। अगर हम किसी के घात पर 0 रखते हैं तो उसका मान 1 होता है, तो इसको हल कर लेते हैं। यक्स के घाते है 1/3 प्लस इसका मान कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा, तो हम 1 रख देंगे तो 3 1 का 3, 3 1 4, तो यक्स घाते हो गया 4/3, यक्स घाते कितना हो गया 4/3। तो मैं इसको थोड़ा इरेज कर देता हूँ।
इसको मैं क्या कर दे रहा हूँ, इरेज कर दे रहा हूँ, यहाँ से पुनः कट कर दे रहा हूँ। और हमने पाया था कि यक्स का मान हमने पाया था 1/3 और यक्स घाते पाया था 4/3। तो हम यक्स का मान रख देते हैं, कितना 1/8 है तो 1/8 रख देते हैं, और यहाँ है 4 बटे पावर 3 है, 4/3 रख देते हैं। अब इसको हल कर लेते हैं। इसका हल करने पर कितना उत्तर आएगा, तो ये 8 किसका है, 2 का होता है क्यूब, 2 का क्या होता है, क्यूब होता है। तो हम लिख लेते हैं 1/2 का क्यूब, 1/2 का क्यूब, 1/2 का क्यूब है और 4/3 है। तो यहाँ से 3 3 कैंसिल हो जाएगा, 3 3 कैंसिल हो जाएगा, तो 1/2 के पावर कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा। तो इसको आप हल करेंगे तो आपका उत्तर भी आ जाएगा। उसके बाद छठवां नंबर क्वेश्चन दिया कि दो भिन्न रेखाएं एक दूसरे को कितने बिंदुओं को पर प्रतिच्छेद करती हैं। यानी दिया कि दो भिन्न रेखाएं, जैसे एक रेखा हो गई, एक रेखा हो गई, कितने बिंदु पर प्रतिच्छेद करेंगी, अनंत पर, 2 पर, 3 पर, 1 होगी। दो भिन्न रेखाएं एक दूसरे को कितने बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं, तो एक बिंदु पर। कितने बिंदु पर, एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं। अगला क्वेश्चन दिया है कि एक बिंदु में कुल कितनी रेखाएं खींची जा सकती है। एक बिंदु से कुल कितनी रेखाएं, जैसे एक बिंदु है तो यहाँ से कितनी रेखाएं खींची जा सकती हैं, तो अनंत रेखाएं खींची जा सकती हैं। कितनी रेखाएं खींची जा सकती थी, अनंत रेखाएं खींची जा सकती हैं। उसके बाद आठवां है कि उस कोण का मान ज्ञात कीजिए जो अपने संपूरक कोण का 5 गुना होता है। कौन सा, ध्यान से देखिए, कह रहा है कि उस कोण का मान ज्ञात कीजिए जो अपने संपूरक कोण का 5 गुना होता है। संपूरक कोण का मतलब होता है 180 डिग्री के बराबर हो, 5 गुना के बराबर है, तो इसमें 5 से आप भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, 5 3 15, 5 6 30, यानी 36 डिग्री उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर नौवां दिया है कि यक्स बराबर कितना दिया है, 5 दिया है। यक्स बराबर कितना है, 5 दिया है, y बराबर 2 दिया है, तो किस समीकरण के लिए हल है। तो आप सभी में इसका मान डाल डाल कर चेंज कर सकते हैं। जैसे यक्स का मान हम 5 रखेंगे 5, यहाँ 2 रखेंगे तो 2 दूने 4, यानी 5 4 9 हो जाएगा, तो ये गलत हो गया क्योंकि 7 बराबर है। यहाँ पर धरेंगे यक्स का मान तो 5 5 25, तो इसमें कुछ ज़्यादा हो जाएगा तो ये भी नहीं होगा। यहाँ पर रखेंगे यक्स का मान 5 और वाई का मान 2, तो 5 2 कितना हो जाएगा 7, तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, इसका राइट उत्तर हो जाएगा। उसके बाद 10वां नंबर क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि 10वां आपने क्या दिया है, यदि पी एक्स बराबर यक्स स्क्वायर, क्या दिया है, यदि पी एक्स बराबर x square plus x p power 0 है तो मान ज्ञात कीजिए। तो हम यक्स का मान जी क्या रखना है, 0 रखना है, 0 रख दीजिए, 0 रख दीजिए, प्लस 1 रख दीजिए, तो इसका मान कितना हो गया 1, तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। उसके बाद 11 नंबर क्वेश्चन दिया है कि पी एक्स बराबर 3x plus 1/2 का शून्य क्या है, तो शून्य पूछे तो इसके बराबर 0 रख दीजिए, 3x plus 1/2 बराबर 0, तो 1/2 को उधर भेजिए, 3x बराबर हो जाएगा 1/2, तो 1 को भाजेंगे माइनस तो -1/6 हो जाएगा। कितना -1/6, ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। उसके बाद है कि पाई एक्स स्क्वायर प्लस यक्स में यक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, तो आप देख सकते हैं यक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है पाई बटे 2, यक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है पाई बटे 2, आप उत्तर मार देंगे। वेरी सिंपल क्वेश्चन दिया हुआ है, यहाँ पर आपका उत्तर है पाई बटे 2। उसके बाद अगला है कि 13 दिया 3 और 4 पर 2 के बीच ठीक परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। क्या है कि 3 तथा 4 के बीच ठीक परिमेय संख्या क्या होगी, तो इन दोनों को जोड़ लेते हैं, 4 3 7/2 कितना हो जाएगा 7/2, ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। 14 नंबर क्वेश्चन दिया है कि इन दोनों का मान ज्ञात कीजिए, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो 3 ए ऐसा सूत्र दिया है a plus b a minus b सूत्र बन गया, तो 3 का स्क्वायर 9, इसका स्क्वायर माइनस 2 हो जाएगा, तो उत्तर कितना आ जाएगा 7 हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। उसके बाद है कि कौन सा कोण 180 डिग्री से अधिक तथा 360 डिग्री से कम होता है, तो न्यून कोण जो होता है 0 डिग्री से अधिक 90 डिग्री से कम होता है। वृद्धि कोण ऋजु कोण जो होता है 180 डिग्री के बराबर होता है। संपूर्ण कोण 360 डिग्री के बराबर होता है। जो वृद्धि कोण होता है 180 डिग्री से कम और 360 डिग्री से क्या होता है, कम होता है, और 180 डिग्री से अधिक होता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी सही हो जाएगा। उसके बाद है कि किसी समकोण के 3/5 भाग का संपूरक कोण क्या होगा। आप ध्यान से देखिए, किसी समकोण के 3/5 भाग, समकोण का मतलब 90, इसका 3/5वां भाग पहले आप निकाल लीजिए। 18 पचे 90 होता है, 18 त्रिक 54, उत्तर हो गया 54। अब कह रहा है कि 54 का आपको निकालना है संपूरक कोण। संपूरक का कोण मतलब 180 में से आप 54 को माइनस कर दीजिए। 180 में से अगर आप 54 को माइनस करेंगे तो 6, यहाँ पर बचेगा 7, 7 में से कितना, 7 में से 5 जाएगा तो 2, 126 डिग्री आपका उत्तर हो जाएगा। 126 डिग्री उत्तर मार देना है। यहाँ पर 126 दिया है तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ये राइट हो जाएगा। उसके बाद 17 नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्न में से कौन सा सर्वांग समता का नियम नहीं है। सर्वांग समता SAS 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 AS S, तो चारों में से आपको एक को बताना है कौन सा सर्वांग समता का नियम पालन नहीं करता है। उसके बाद 18 नंबर दिया है कि किसी त्रिभुज के दो भुजाओं का योगफल तीसरी भुजा के होता है, बराबर होता है, दो गुना होता है, बड़ा होता है, छोटा होता है। कि किसी त्रिभुज के दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से क्या होता है, बड़ा होता है। क्या होता है, बड़ा होता है। ऑप्शन ग क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। उसके बाद 19 नंबर दिया कि त्रिभुज PQR सर्वांगसम है EFD के, तो E का मान किसके बराबर होगा। तो दिया देख सकते हैं E कोण दिया है यहाँ पर, ये P के बराबर हो, पहला यहाँ पर है, इसमें पहला है तो पहला बराबर हो जाएगा, यानी कोण P बराबर क्या हो जाएगा, कोण E हो जाएगा।
उसके बाद यहाँ पर 20 नंबर क्वेश्चन एल एम और एम का मान आपको पूछ लिया है। यहाँ पर देख सकते हैं दूसरा क्वेश्चन देख सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपने दिया है कि प्रश्नों को हल करना है। 0.666 को भिन्न के रूप में आपको बदल लेना है। इसको अगर आप हल करेंगे तो इसका आपका उत्तर सिंपली मिल जाएगा 6/9, यानी 3 दूना 6, 3 त्रिका 9, यानी 2/3 इसका उत्तर आपको मिल जाएगा। उसके बाद है 3 और 4 के बीच आपको परिमेय संख्या ज्ञात करना है, तो दोनों को जोड़ लीजिए, 3 4 3 7, इस तरह से जोड़ जोड़ कर आप 7 परिमेय संख्या निकाल सकते हैं। उसके बाद 99 का क्यूब करना है सर्वसमिका से, तो आप 1000 माइनस 1 का होल क्यूब कर देंगे, a cube minus b cube minus 3ab minus, इस तरह से आप सूत्र लगाकर इसको आप ज्ञात कर सकते हैं, 3b कोष्टक में माइनस बी। उसके बाद है y बराबर 3x plus के चार हल है के चार हल ज्ञात कीजिए। चार हल का मतलब आप x बराबर 1 2 3 4 रख देंगे, आपका चार हल सिंपली रूप से निकल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर दिया इसका प्रसार कर लीजिए। इसका प्रसार करना वेरी सिंपल है, a plus b plus c का whole square, a square plus b square plus c square plus 2ab plus 2bc plus 2ac से आपका इसका प्रसार कर लेंगे। उसके बाद रैखिक समीकरण का आरेख आपको खींच लेना है, बिल्कुल सरल है। इसके बराबर पहले 0 रख लेंगे, इसका 1 रखेंगे, 2 रखेंगे, 3 रखेंगे, 3 4 मान निकाल कर आप इसका आरेख सिंपल रूप से खींच सकते हैं। उसके बाद है त्रिभुज ABC दिया है, कोण दिया है, इतना सिंपल, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आप लगा सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि एक त्रिभुज दे दिया, क्या है ये, कि जैसे त्रिभुज हो गया, ये हो गया ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी, तो ए का कोण मान दिया, बी दे दिया, सी दिया, तो त्रिभुज के तीनों कोणों का कोण जो होता है 180 डिग्री के बराबर होता है। तो सब आपको जोड़ लीजिए, जैसे 2x minus 5 है प्लस 5x plus 5 है प्लस 3x plus 5 है बराबर 180 डिग्री है। तो सबको आपको जोड़ लीजिए, यहाँ से 2x और 5x और 3x, 5 3 8 2 10x हो गया, 5 यहाँ प्लस में है, 5 माइनस में कट जाएगा, प्लस 5 हो गया बराबर 180 डिग्री। तो इस 5 को उधर भेज दिए, 180 में से 5 जाएगा तो कितना हो जाएगा, 75 हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन दिया है कि आप देख सकते हैं इसका आपको गुणनखंड करना है, इसका उत्तरोत्तर आपको हल कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर दिया है वेरी सिंपल क्वेश्चन, आप इन सभी को हल कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पर दिया है इसका आप सर्वसमिका कर लेंगे, क्या करेंगे, इसका मल्टीप्लाई कर लेंगे, प्लस में माइनस प्लस 3 कर लेंगे, प्लस इसको हल कर लेंगे सिंपली तरीके से, ये सब का उत्तर आपका आ जाएगा। तो इन सबको आपको क्या करना है, अपने घर पर बैठकर इन सभी प्रश्नों को अच्छी तरह से हल कर लेना है। हल करेंगे तभी आपके लिए फ़ायदा करेगा, अगर आप हल नहीं करेंगे तो आपके लिए ये फ़ायदा नहीं करेगा। जब इसको हल करेंगे तभी आप अच्छे तरह से अच्छा नंबर अपने एग्जाम में स्कोर कर पाएंगे। तो इसलिए आपको घर पर बैठकर ये सभी प्रश्नों का हल कर लेंगे, इन सभी का एक एक प्रश्न का आप हल कर लेंगे तभी अच्छा रहेगा। I hope friend ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।